हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, गर्मा-गर्म मोसम आ चुका है और इस मोसम में जान बचाने के लिए मैं कुस टिप्स बता रही हूँ, उनको फोलो करें और अपनी जान बचाएं दोस्तों, मोसम में बहुत गर्मी और जुल्सा देने वाली तेज हमाय हैं जिसको लूब बोलते हैं इनसे बचने के लिए जब भी कर से बाहर निकले तो एक गिलास थंदा पानी पीकर निकले हो सके तो एक थंड़े पानी की बोटल भी रख ले थंड़े पानी की बोटल का प्रियोग सिफ साधा पानी पीने के लिए करें इसके साथ पवा नहीं मिलाना है दोस्तों, दिनबर में कम से कम दस गिलास पानी जरूर पीएं पानी पीने में कंजूस ही ना करें इस मोसम में अमारा डाइजिशन भी गड़बड हो सकता है इसलिए ज़्यादा तेल, मिर्च, मसाले वाला खाना ना खाएं हो सके तो थोड़ा लाइट खाना खाए समोसा, पकोडी, कचोरी, आदी को अवोईड करें और इसकी जगे मोसमी फल जरूर काएं जैसे तर्बूज, खर्बूज, आम, कैरी की चार्ज भी आप बना कर पी सकते हैं और अपनी बूग के अंसारी खाना खाए और मस्क रहें घर से बाहर जब भी निकलें तो तेज दूप से बशने के लिए कुछ जुकाड करके निकलें जैसे की टोपी, स्काफ, गलव्स या फिर गमचा दोस्तो गमचा तो आप जानते ही होंगे अगर आप नहीं जानते हैं तो फ्रीज हमें कमेंट पे पूछीए हम आपको महाँ जवाब देंगे सूरीदेव की तेज किर्णों से बशने के लिए काले चश्मे का यूज करें दोस्तो जर्वीनी हम रेबेन चश्मा ही यूज करें हम लोकल चश्मा भी यूज कर सकते हैं वो भी हमें तेज किर्णों से बचाएगा संस्क्रीन और बोडी लोशन भी लगाएं सुबर जल्दी उठकर ताजी हवा भी खाएं थोड़ा योगा वगा भी कर लेंगे तो और अच्छा रहेगा और यहां आखरे टिप दोस्तों गैस करो क्या हो सकती है आखरे टिप अरे कूलर पंखे इनका भी तो यूज करें अपने साथ साथ अपने कूलर को भी निम्बू पानी पिलाएं अच्छा निम्बू पानी ना पिलाएं उसको खुद पी जाएं और कूलर को सिर्फ पानी पिलाएं ओके बाई अरे दोस्तों सब्सक्राइब तो कर दो यार और एक लाइक भी प्लीज थैंक यू